Hello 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 everyone, welcome to our channel lets practice together. तो आज जो problem of the day है वह है पार्टी in town. Question क्या बोल रहा है कि geek टाउन में एन हाउसेस दिए गए हैं, जिसमें नंबरिंग जो है वो वन टू एन करके दिया हुआ है सारे हाउस को, ठीक है। अब दो हाउस जो है वो आपस में बाई डायरेक्शनल रोड से कनेक्टेड है। ये बाई डायरेक्शनल का मतलब क्या हुआ कि अगर आप ए घर से बी घर में जा सकते हो तो बी घर से वापस भी ए घर में आ सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक ऐसे हाउस को चूज करना है जो कि होस्ट करेगा इस पार्टी को, और उस घर से सारे घर का डिस्टेंस जो है वो मिनिमम रहेगा, ठीक है। हम लोग जैसे बचपन में क्या करते थे, अगर किसी दोस्त के घर में हम लोगों को खेलना रहता था तो हम लोग एक ऐसे दोस्त के घर को चूज करते थे जहां से सारे दोस्त का घर जो है वो मिनिमम डिस्टेंस में पड़े, ठीक है। तो हम लोगों को इस क्वेश्चन में वही चूज करना है, वही हम लोगों को ऑप्टिमल निकालना है। फॉर एग्जाम्पल पहले वाले में क्या दिया हुआ है, देखिए रोड दिया हुआ है कैसे, एक से दूसरे घर के जाने के लिए रोड है और सेकंड से थ्री के लिए रोड है, मतलब अगर हम लोग को टू से थ्री के लिए जाना है तो टू से थ्री के लिए रोड है और टू से ही फोर के लिए भी रोड है, समझ रहे हो। यहाँ पे वन के लिए रोड नहीं था, यहाँ पे सीधा टू के लिए, टू से ही रोड है। हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे ये जो है ना, ये टू से यहाँ पे डिस्टेंस है यहाँ पे फोर का सपोज। तो अब जो है पार्टी अगर आपको रखना है, यही है आपका घर का स्ट्रक्चर geek टाउन का, तो पार्टी किसके घर में रखेंगे? अगर हम लोग पहले के घर में पार्टी रखते हैं तो फोर तक जाने का डिस्टेंस क्या हो गया, दो हो गया। देखिए पहला रोड और ये दूसरा रोड। अगर हम लोग थ्री में रखेंगे तो पहले के लिए भी दूसरा रोड हो गया, फोर्थ के लिए भी दूसरा रोड हो गया। लेकिन अगर हम लोग सेकंड वाले के घर में पार्टी रखते हैं ना तो सभी को बस एक ही यूनिट का डिस्टेंस लगेगा। इसलिए हम लोगों को क्या रिटर्न करना है, हम लोगों को वो रिटर्न करना है मिनिमम डिस्टेंस, ठीक है। या फिर हम लोग बोल सकते हैं हम लोग को रिटर्न करना है maximum distance from that house which we will choose as the host. बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको पता चल गया होगा हम लोग क्या करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, सारे पहले एक एक घर के लिए हम लोग निकालेंगे कि ऑप्टिमल डिस्टेंस क्या होगा। मतलब वन से अगर हम लोग देखेंगे टू से जाने का तो कितना डिस्टेंस है वन, थ्री से जाने का कितना डिस्टेंस है टू, फोर से जाने का कितना डिस्टेंस टू, तो जो मैक्सिमम डिस्टेंस है हम लोग उसको कहीं पे स्टोर कर लेंगे। फिर सिमिलरली टू से जो है हर एक घर का जाने का डिस्टेंस निकालेंगे, उनमें से जो मैक्सिमम रहेगा उसको हम लोग निकाल लेंगे। इन शॉर्ट हम लोग बोल सकते हैं कि हम लोग करेंगे BFS, हम लोग रखेंगे BFS करेंगे, that means breadth first search. तो हम लोग कैसे करेंगे कोड, हम लोग सिंपल रखते हैं, हम लोगों का आंसर रहेगा। तो अगर हम लोगों को मिनिमम डिस्टेंस निकालना है तो हम लोग इंट मैक्स इसको रखेंगे, असाइन करते हैं, बढ़िया। और हम लोग एक टेम्पोररी वेरिएबल ले लेते हैं। अब हम लोग फॉर लूप चलाएंगे हर एक घर के लिए, राइट। हम लोग को पता है कि घर कहाँ तक दिया हुआ है, एन तक दिया हुआ है। हम लोगों का i equals to one से चलेगा, i is less than equals to n and i plus plus, ये हम लोगों को क्वेश्चन में दिया हुआ था। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक टेम्पोररी निकालेंगे। टेम्पोररी मतलब डिस्टेंस। टेम्पोररी डिस्टेंस के लिए हम लोगों को BFS function call करना पड़ेगा, जो कि हर एक घर से फाइनल, मतलब हर एक घर से दूसरे सारे घर के बीच का डिस्टेंस निकालेगा और जो भी मैक्सिमम रहेगा ना वो हमें रिटर्न करेगा। मतलब ये BFS क्या रिटर्न करेगा, the maximum distance from that source to any other house. तो अभी हम लोग इसको क्या क्या भेजेंगे, हम लोगों को ये एडजेसेंसी मैट्रिक्स दिया हुआ है, इसका मतलब क्या हो गया, देखिए ये टू जो है ये बता रहा है कि एक से जो है पहला जो है ना हाउस वन, वन से आप दो ही तक जा सकते हो, ठीक है। दूसरा जो हाउस है टू, वहां से आप तीन हाउस को जा सकते हो वन थ्री एंड फोर को। सिमिलरली थर्ड हाउस से सिर्फ आप सेकंड के लिए जा सकते हो एंड फोर्थ हाउस के लिए सिर्फ आप टू के लिए जा सकते हो। ये आपको एडजेसेंसी जो वेक्टर दिया हुआ है वो आपको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम लोग इसको पहले भेज देते हैं अपने नए वाले फंक्शन में। हम लोगों को भेजना है क्या, सोर्स कहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, तो हम लोग आई से स्टार्ट कर रहे हैं और हम लोगों को टोटल कितना घर है, एन घर दिया हुआ है। और उसके बाद जो हमारा आंसर रहेगा वो बोलेगा कि मिनिमम कौन सा है, जो अभी आपका टेम्प्रोरी आया है क्या वो मिनिमम है या पुराना वाला जो आंसर है वो मिनिमम है। दोनों में जो भी मिनिमम रहेगा उसका असाइन करेंगे और हम लोग रिटर्न कर देंगे अपने आंसर को। तो ये तो रहा हमारा मेन फंक्शन, लेकिन अभी जो BFS है ये हम लोगों को लिखना है और हम लोगों ने पहले भी B S, BFS function लिखा है। तो BFS function कैसे लिखेंगे हम लोग, बहुत सिंपल है। देखिए BFS function हम लोग लिखते हैं, सपोज हम लोग एक डेटा स्ट्रक्चर यूज करते हैं जो हम लोग बोलते हैं, अगर हम लोगों को आप रिकर्सिव मेथड से भी बना सकते हो BFS को, आपको पता है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं क्यू को यूज करते हैं, क्योंकि क्यू जो है सेम काम करता है जैसे हम लोग रिकर्सिव में यूज करना चाहेंगे। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पे सोर्स लिए सपोज वन, तो वन को हम लोग क्यू में डाल दिए। अब जब वन को क्यू में डाल दिए तब हम लोग देखेंगे कि सोर्स जो है अभी हमारा वन है, वन हमारा किस किस घर को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पे टू घर को रिप्रेजेंट करता है। तो अभी हमारा क्यू से वन को कर देंगे हम लोग पॉप और हम लोग टू को कर देंगे पुश। जब टू को कर देंगे पुश तो हम लोग बोल सकते हैं ना कि टू जो है यहाँ तक जाने का हमारा जो डिस्टेंस है वो हो गया वन, तो हम लोग इस जगह पे रख देंगे वन, मतलब हम लोग एक डिस्टेंस एरे ले लेंगे। सपोज हम लोग एक डिस्टेंस एरे ले लिए जो कि हर एक के लिए बताएगा कि वन के लिए जो है जीरो डिस्टेंस है क्योंकि वन तो हमारा सोर्स है, टू के लिए हमारा वन डिस्टेंस है जो कि हम लोग अभी देखें जस्ट यहाँ पे। जब हम लोग टू को पुश किए ना तो देखते हैं जब इसका डिस्टेंस कैलकुलेट कर लिए, फिर हम लोग करेंगे टू को पॉप और अब देखेंगे एडजेसेंसी में टू के लिए कौन कौन से घर हम लोग जा सकते हैं फ्रॉम टू। तो देख रहे हैं वन जा सकते हैं, थ्री जा सकते हैं, फोर जा सकते हैं। तो हम लोग एक एक करके पुश करेंगे, वन पुश करेंगे, थ्री पुश करेंगे, फोर पुश करेंगे। अब देखेंगे डिस्टेंस क्या वन का ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, बिल्कुल करता है, तो हम लोग वन को पॉप कर देंगे। फिर देखेंगे थ्री, क्या डिस्टेंस थ्री का एग्जिस्ट करता है, नहीं करता है, तो हम लोग थ्री को डाल देंगे। थ्री कहाँ तक आ गया, सेम टू से हम लोग चेक कर रहे हैं ना, तो हम लोग देख रहे हैं टू में पहले था वन और अभी आ गया one plus one, that means two completed. ये भी हम लोग पॉप कर देंगे। फिर आया फोर, फोर के लिए भी सेम आ जाएगा, टू से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे भी आ गया टू। तो यही हमारा हो गया पूरा का पूरा डिस्टेंस। अब इस डिस्टेंस में जो भी मैक्सिमम था वो हम लोग रिटर्न करेंगे, तो मैक्सिमम कितना वैल्यू है, टू वैल्यू है, तो हम लोग टू रिटर्न करेंगे। इसका मतलब ये बता रहा है कि अगर हम लोग सोर्स को वन भेज रहे हैं ना, तो वन से जो है वन हाउस से हमारा मैक्सिमम डिस्टेंस जो होगा वो होगा टू। सिमिलरली अगर आप लोग टू के लिए चेक करोगे BFS निकाल करके, तो हम लोग देखेंगे जो डिस्टेंस आएगा वो मैक्सिमम आएगा डिस्टेंस वन, और वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो चलिए हम लोग कोड लिखते हैं, उसका एक बार ड्राई रन करके मैं आपको फिर से समझा दूंगा कि हम लोग कैसे काम किए हैं। तो BFS function लिखना बहुत आसान है। हम लोगों ने पहले भी BFS जब हम लोग थर्टी डेज़ का कोडिंग चैलेंज लिए थे, तब भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था BFS बहुत ही अच्छे से, तो आप लोग वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। तो ये पहला जो है ये एडजेसेंसी मैट्रिक्स ले रहा है, तो हम लोग इसी को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, ये वाले पैरामीटर को, करेक्ट है। तो हम लोगों ने इसको उठा लिया यहाँ पे और डाल दिया। सेकंड पैरामीटर क्या है, सोर्स है हमारा, जहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, तो हम लोग आई से स्टार्ट कर रहे हैं। और लास्ट पैरामीटर हो गया हमारा टोटल नंबर ऑफ एन। हम लोगों को पता है कि हम लोगों को क्या यूज करना है, हम लोगों को यूज करना है क्यू, ठीक है। क्यू किस टाइप करेगा, इंट टाइप करेगा, लेट्स कॉल इट क्यू। अब जो है हम लोगों ने देखा कि हम लोगों को एक डिस्टेंस एरे बनाना, ये वाला मेंटेन करके रखना है कि हम लोगों को कहाँ कहाँ ट्रैवल किए हैं या नहीं किए हैं। तो हम लोग डिस्टेंस बोल सकते हैं, विजिटेड बोल सकते हैं, जो भी बोलिए। ये भी आपका वेक्टर इंट टाइप करेगा, so let's call it vector int and name it like distance. Dist ही रखते हैं, आपको पता रहेगा डिस्ट मतलब क्या हो गया, डिस्टेंस। अब इसका साइज क्या होना चाहिए, एन प्लस वन साइज का रहना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को एन तक निकालना है ना। और हर एक को हम लोग जो है इंट मैक्स से डिफाइन कर देते हैं। अगर इंट मैक्स है इसका मतलब हम लोग विजिट नहीं किए हैं, और अगर इंट मैक्स नहीं है इसका मतलब हम लोग विजिट कर चुके हैं। अब हम लोग क्यू में सबसे पहले क्या पुश करेंगे, जहां से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। क्यू को कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, सोर्स से स्टार्ट कर रहे हैं। अगर हम लोग यहाँ पे आई का वैल्यू वन भेज रहे हैं, इसका मतलब फर्स्ट हाउस से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। और जब फर्स्ट हाउस से स्टार्ट कर रहे हैं तो हम लोग डिस्टेंस में वो जो फर्स्ट हाउस है ना उसको हम लोग बोल देंगे उसका वैल्यू है जीरो, क्योंकि हम लोग वहीं से तो स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, डन। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक आंसर ले लेते हैं जो हम लोग रिटर्न करेंगे यहाँ पे। तो लेट्स कॉल इट जीरो, जो हम लोग डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हैं ना वो जीरो कैलकुलेट किए हम लोग, ठीक है। अब हम लोगों का वाइल लूप कब तक चलेगा, जब तक हमारा क्यू जो है वो एम्प्टी ना हो जाए। सो, अगर हमारा क्यू का साइज जो है अगर वो जीरो नहीं है तब तक हम लोग वाइल लूप चलाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम लोग ले लेते हैं फ्रंट वैल्यू, जो भी हमारा टॉप पे बोल सकते हैं ना, जो भी हमारा टॉप पे है। टॉप पे क्या रहता है, क्यू का फ्रंट, ठीक है। हम लोगों को पता है क्यू में हम लोगों के पास दो पॉइंटर रहता है, एक फ्रंट के लिए एक बैक के लिए। अब हम लोग जब ले लिए वन को तब हम लोग क्यू को कर देंगे खाली, डन। अब जब डन हो गया तब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोगों को करना है एडजेसेंसी मैट्रिक्स में। ये मैट्रिक्स में हम लोग को टू डी मैट्रिक्स है ना, हम लोग को इसके लिए चेक करना है कि उस वैल्यू पे जो हमारा टॉप वैल्यू है, जो भी हमारे पास टॉप वैल्यू है, उस वैल्यू पे कितने सारे घर हम लोग विजिट कर सकते हैं। तो हम लोग बोलेंगे एक और फॉर लूप चलाएंगे, कहाँ पे, लेट्स कॉल इट एक्स. हमारा एडजेसेंसी मैट्रिक्स का जो भी हम लोगों ने टॉप लिखा है उस टॉप वैल्यू के लिए पूरा एरे चलाएंगे। अब चेक करेंगे क्या हमारा डिस्टेंस किस वैल्यू पे, उस एक्स वैल्यू पे हमारा equals to equals to int max आ रहा है। इसका मतलब कि हम लोगों ने उस घर को विजिट नहीं किया है। अगर विजिट नहीं किया है तो सबसे पहले तो उस वैल्यू को हम लोग अपने क्यू में डालेंगे, क्योंकि अब हम लोगों को उस घर के लिए भी चेक करना है कि उस घर से हम लोग कहाँ कहाँ जा सकते हैं। और अब जो है डिस्टेंस हम लोग अपडेट कर देंगे कि डिस्टेंस ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, जो भी हमारा डिस्टेंस ऑफ टॉप था उसमें हम लोग एक बढ़ा देंगे। डिस्टेंस ऑफ टॉप हमारा क्या था, जीरो था, क्योंकि टॉप हमारा नथिंग बट सोर्स है, सोर्स हमारा जीरो था, तो डिस्टेंस ऑफ टॉप में जो भी था हम लोग उसमें प्लस वन कर देते हैं। तभी तो हम लोग पुराने घर से जो अभी नए, जैसे यहाँ पे हम लोग देखे थे ना कि हम लोग जब थ्री के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं तो उसका वैल्यू टू आ गया था, क्यों? क्योंकि ये टू तभी फ्रंट में चला जाएगा और हम लोग टू पे ऑलरेडी जब चेक कर चुके हैं कि उसका डिस्टेंस वन है वन से जाने के लिए, तो थ्री के लिए क्या हो जाएगा, वन प्लस वन टू, इसीलिए हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं distance of top plus one हो गया बस। इसके बाद जो हमारा आंसर है वो आप निकाल लो कि मैक्सिमम कौन सा है, मैक्सिमम कौन सा डिस्टेंस है, अभी जो हम लोग डिस्टेंस ऑफ एक्स कैलकुलेट किए वो है या फिर हमारा पुराना वाला आंसर, दोनों में कौन सा मैक्सिमम है। जैसे ही आपको ये कंप्लीट हो जाएगा वाइल लूप, हमारा ये जो क्यू है वो खाली हो जाएगा, इसके बाद आप क्या करोगे, यही आंसर को रिटर्न कर दोगे। बस देखिए यही था हमारा सिंपल सा BFS का। ये क्या करेगा, हर एक सोर्स के लिए एक वैल्यू कैलकुलेट करके दे रहा है। चलिए कंपाइल एंड रन करके देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप वेरिएबल नेम से कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने दोनों में आंसर लिख लिया है बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो लोकल वेरिएबल है। अब हम लोग सबमिट करके देखते हैं। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन था, अगर आपका BFS DFS का कंसेप्ट क्लियर है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ईजी लेवल का होगा। तो चलिए कल फिर मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye, stay blessed, stay safe and keep coding.